नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel GK tips by Mahendra Bugaliya पर। आज के इस सेशन में अपन विज्ञान के महत्वपूर्ण 500 क्वेश्चन देखेंगे, साइंस के टॉप 500 क्वेश्चंस देखेंगे। आप कोई से भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें अगर साइंस सब्जेक्ट है तो अपनी इस क्लास में से आपको 3 से 4 क्वेश्चन सीधे सीधे देखने को मिलेंगे। प्रत्येक एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। चलिए आज की क्लास को अपन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, मांसपेशियों में किसके एकत्रित होने से थकान होती है? यानी मांसपेशियों के अंदर क्या एकत्रित हो जाए जिससे आपको थकान महसूस होगी? तो लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल अगर मांसपेशियों में एकत्रित हो जाता है तो उसे हमें थकान महसूस होती है। लैक्टिक अम्ल का सूत्र या फॉर्मूला क्या है? C three H six O three lactic अम्ल का फॉर्मूला है। अगला क्वेश्चन, मानव में गुर्दे का रोग किसके प्रदूषण से होता है? जो मानव है उसके अंदर गुर्दे का रोग किस चीज़ के प्रदूषण की वजह से होता है? तो कैडमियम। कैडमियम के प्रदूषण से मानव में गुर्दे का रोग उत्पन्न होता है। कैडमियम को सी डी पहचानते हैं और इसका परमाणु क्रमांक है 48। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर का कौन सा भाग गठिया रोग से प्रभावित होता है? यानी मानव शरीर का कौन सा भाग है जिसमें गठिया रोग होता है? तो हड्डियों के जोड़। जो मानव शरीर में हड्डियों के जोड़ जहां जहां पर है वहां पर गठिया रोग होने की संभावना रहती है और सबसे अधिक ये घुटनों में होता है। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में रक्त को साफ करने का कार्य कौन करता है? जो मानव शरीर है उसमें रक्त को साफ करने का कार्य कौन करता है? तो किडनी या वक, जिसको अपन किडनी या वक या गुर्दा बोलते हैं, वो मानव शरीर में रक्त को साफ करने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, मानसून पवनें तब चलती हैं जब गर्मी में पवन महासागर से भूमि की ओर चलती है। जब गर्मियों के अंदर पवनें महासागर से भूमि की ओर चलती हैं तभी मानसूनी पवनें चलती हैं। अगला क्वेश्चन, मोनाजाइट किसका अयस्क है? जो मोनाजाइट है वो किसका अयस्क है? तो थोरियम। मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। थोरियम एक्टिनोइड सरणी का प्रथम तत्व है जिसको टी एच से अपन जानते हैं और 90 परमाणु क्रमांक है। तो मोनोजाइट है वो किसका अयस्क है? तो थोरियम का अयस्क है मोनोजाइट। और मोनोजाइट जो है, जो थोरियम है वो एक्टिनाइड सरणी का प्रथम तत्व है। अगला क्वेश्चन, यीस्ट जिसको अपन खमीर भी बोलते हैं उसका प्रयोग किया जाता है तो डबल रोटी बनाने में। डबल रोटी बनाने में यीस्ट या खमीर का प्रयोग किया जाता है। यीस्ट बेकरी उद्योग में प्रयोग होता है। जो यीस्ट है उसको बेकरी उद्योग में प्रयोग में लिया जाता है और बेकरी उद्योग में ही जो डबल रोटी ब्रेड वगैरह बनते हैं। अगला क्वेश्चन, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? जो रेबीज है उसके टीके की खोज किसने की थी? तो लुई पास्चर ने। लुईस पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज अठारह सौ पिचासी ईस्वी में की थी। अगला क्वेश्चन, रेबीज बीमारी किसके काटने से होती है? जो रेबीज बीमारी है उसके टीके की खोज तो लुई पास्चर ने की थी, लेकिन ये बीमारी किसके काटने से होती है? तो कुत्ते। अगर पागल कुत्ता काट जाए तो रेबीज बीमारी होती है। रेबीज जानवरों से इंसानों में फैलने वाली वायरस जनित बीमारी है। कैसी बीमारी है? तो वायरस जनित बीमारी है रेबीज, जो कि जानवरों से इंसानों में फैलती है। अगला क्वेश्चन, लाल रक्त कण किसमें उत्पन्न होते हैं? जो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स है, वो कहाँ पर उत्पन्न होती है? तो अस्थि मज्जा में। जो लाल रक्त कण है वो अस्थि मज्जा में उत्पन्न होते हैं। अगला क्वेश्चन, वह धातु जो अम्ल एवं क्षार के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन निकालती है, तो जिंक। जिंक जो धातु है वो अम्ल व क्षार के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालती है। अगला क्वेश्चन, वह सूक्ष्म जीव जो परपोषी जीव के शरीर के अंदर ही प्रजनन करते हैं क्या कहलाते हैं? तो वो वायरस होते हैं। जो वायरस होते हैं वो परपोषी जीव के शरीर के अंदर ही प्रजनन करते हैं। जैसे ये ह्यूमन बॉडी है, इसमें अगर कोई वायरस आ जाता है तो ये वायरस इसी ह्यूमन बॉडी में प्रजनन करेगा और अपनी संख्या को बढ़ाएगा। अगला क्वेश्चन, वाटर गैस मिश्रण है, जो वाटर गैस है वो किसका मिश्रण है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड जिसको सीओ बोलते हैं और हाइड्रोजन गैस। कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस को मिलाकर वाटर गैस निर्माण करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? वायु की संगठन गैसें सामान्यतः होती है। जो वायु का संगठन होता है वातावरण में, उसके अंदर कौन कौन सी गैसें होती है? तो जनरली नाइट्रोजन और ऑक्सीजन सबसे अधिक मात्रा में होती है। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस आयतन के हिसाब से लगभग कितना प्रतिशत होती है? तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड जिसको CO2 बोलते हैं वो आयतन के हिसाब से 0.03% होती है। अगला क्वेश्चन, वाष्पन की दर किस पर निर्भर करती है? जो वाष्पन है उसकी दर किस पर निर्भर करती है? तो द्रव्य के द्रव्यमान पर। जो द्रव्य होता है उसके द्रव्यमान पर वाष्पन की दर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन, विटामिन ए सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। जो विटामिन ए है वो सबसे अधिक मात्रा में किस में पाया जाता है? तो गाजर में। गाजर में सबसे अधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण का सूत्र क्या है? जो प्रकाश संश्लेषण है, फोटोसिंथेसिस है, उसका सूत्र क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है? तो सिक्स सी ओ टू यानी छह कार्बन डाइऑक्साइड के अणु प्लस छह एच टू यानी छह जल के अणु मिलकर प्रकाश की उपस्थिति के अंदर C six H twelve O six में परिवर्तन होते हैं प्लस सिक्स ओ टू का उत्सर्जन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव किसने खोजा था? जो विद्युत धारा है उसका चुंबकीय प्रभाव किसने खोजा था? तो ओस्टर्ड ने। ओस्टर्ड ने 1820 में विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव खोजा था। अगला क्वेश्चन, विद्युत का फ्यूज तार किसका बना होता है? जो विद्युत का फ्यूज तार है वो किसका बना होता है? तो टिन और सीसा। टिन और सीसा मिलकर विद्युत का पतला फ्यूज तार बनाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने पर शक्कर की विलेयता बढ़ती है। आपको पता होगा जब आप चाशनी बनाते हो तो चाशनी को पतला करने के लिए उसको और ज़्यादा गर्म किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है जैसे जैसे आप तापमान बढ़ाओगे वैसे वैसे शक्कर की विलेयता बढ़ती जाएगी। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर के ताप को कौन सी ग्रंथि नियंत्रित करती है? जो मानव शरीर का टेम्परेचर है उसको कौन सी ग्रंथि नियंत्रित करती है? तो हाइपोथैलेमस ग्रंथि। जो हाइपोथैलेमस ग्रंथि है वो मानव शरीर में ताप को नियंत्रित करती है। अगला क्वेश्चन, शरीर के भार का कितना प्रतिशत जल होता है? शरीर के टोटल भार का कितना प्रतिशत जल होता है? तो लगभग पैंसठ से अस्सी प्रतिशत जल होता है। अगला क्वेश्चन, पेड़ और झाड़ियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पेड़ और झाड़ियों के अध्ययन को डेंड्रोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेंड्रोलॉजी बोलते हैं। लॉजी का मतलब अध्ययन होता है और डेंड्रोलॉजी का मतलब पेड़ और झाड़ियों का अध्ययन होता है। अगला क्वेश्चन, कोशिकाओं को कितने वर्गों में बांटा गया है? जो सेल्स हैं उनको कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में या दो वर्गों में बांटा गया है, प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक सेल्स और यूकैरियोटिक सेल्स, सेल्स को दो भागों में डिवाइड किया गया है। अगला क्वेश्चन, शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? ड्राई आइस किसको बोलते हैं? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, अमीबा एक कोशिकीय जीव है या बहुकोशिकीय जीव है? तो अमीबा एक कोशिकीय जीव है। अमीबा कैसा जीव है? एक कोशिकीय जीव है जिसमें बीच में केंद्रक होता है और अमीबा की कोई निश्चित आकृति नहीं होती। आप कैसा भी चित्र बनाओगे तो अमीबा का बन जाएगा। तो अमीबा एक कोशिकीय जीव है। अगला क्वेश्चन, श्वेत प्रकाश में प्रकाश के कितने रंग उपस्थित होते हैं? जो श्वेत प्रकाश होता है, जो व्हाइट प्रकाश होता है, उसकी जो तरंग होती है उसके अंदर कितने रंग उपस्थित होते हैं? तो उसमें सात रंग उपस्थित होते हैं, जिसमें एक लाल रंग होता है, एक नारंगी होता है, एक पीला, हरा, नीला, इंडिगो। इंडिगो का मतलब यहाँ पर नीला रंग है और बैंगनी, इंडिगो यानी नील के जैसा जो रंग है वो। तो श्वेत प्रकाश के अंदर ये सात रंग उपस्थित होते हैं। अगला क्वेश्चन, मोनेरा जगत के जंतु स्वपोषी और विषमपोषी दोनों होते हैं। जो मोनेरा जगत के जंतु होते हैं वो स्वपोषी और विषमपोषी दोनों प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन, गोबर पर उगने वाले कवक को क्या कहा जाता है? यानी गोबर पर जो कवक उगते हैं उनको क्या बोलते हैं? तो उनको क्रोपोपिल्स बोलते हैं। क्रोपोपिल्स गोबर पर उगने वाले कवक को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, समुद्र की गहराई नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? यानी समुद्र की गहराई को नापना है तो किस उपकरण का प्रयोग किया जाएगा? फेदोमीटर का। फेदोमीटर का उपयोग समुद्र की गहराई नापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, समुद्री जल का पीएच मान कितना होता है? तो समुद्री जल का पीएच मान 8.4 होता है। पीएच मान का मतलब क्या होता है? एक पीएच स्केल होती है जो दोनों तरफ ऐसे होती है, बीच में सात इंकित होता है। अगर किसी का पीएच सात है इसका मतलब वो उदासीन है। सात से जितना कम होगा उतना प्रबल अम्लीय होगा, सात से जितना अधिक होगा उतना प्रबल क्षारीय होगा। तो समुद्री जल का पीएच 8.4 है, इसका मतलब हल्का क्षारीय समुद्री जल होता है। मानव जो ब्लड है, मानव रक्त है, उसका पीएच कितना होता है? मैंने पिछली क्लास में आपको पढ़ाया था, अगर आपको याद है तो कमेंट में जल्दी से बताओ। अपनी जो ये 500 क्वेश्चन की श्रृंखला है उसके अंदर अपन ने 300 क्वेश्चन तीन पार्ट के माध्यम से कंप्लीट कर लिए हैं। ये अपना आज चौथा पार्ट है जिसमें 100 क्वेश्चन और देखेंगे तो 400 क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो जाएंगे। ये क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे? तो अपने इसी यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, वहां पर आपको साइंस नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां पर बाई सीक्वेंस सारी क्लासें आपको मिल जाएगी। तीन क्लासें मैंने पहले अपलोड कर रखी है, ये चौथी क्लास है। इसके बाद एक क्लास और होगी, इसके अंदर अपने विज्ञान के महत्वपूर्ण 500 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। ऐसे ही प्रत्येक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपन इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कवर करते हैं, तो आप बाकी सब्जेक्टों को भी प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके चेकआउट कर सकते हो। अगला क्वेश्चन क्या है? बैरोमीटर में पारे का तल एकाएक गिरना क्या प्रदर्शित करता है?
जो बैरोमीटर नामक युक्ति होती है ऐसी, उसके अंदर पारा भरा होता है, उसमें अगर पारे की रीडिंग एकदम से नीचे गिरती है, एकाएक नीचे गिरती है, इसका मतलब है तूफान आने वाला है। तूफान आने से पहले बैरोमीटर में पारे का तल एकाएक नीचे गिरता हुआ प्रदर्शित होता है। अगला क्वेश्चन, नेरिस एवं जोंक किस संघ के जंतु है? तो नेरिस एवं जोंक जो है वो एनेलिडा संघ के जंतु है। जो एनेलिडा संघ है उसके जंतु है नेरिस एवं जोंक। अगला क्वेश्चन, सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? जो सामान्यतः ट्यूबलाइट होती है उसके अंदर कौन सी गैस भरी जाती है? तो ऑर्गन के साथ मरकरी वेपर, ऑर्गन गैस के साथ मरकरी वेपर मिलाकर सामान्यतः ट्यूबलाइट में भरा जाता है। अगला क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर का उपयोग किस लिए किया जाता है? आपको पता है कुछ कुछ दूरी पर जो विद्युत खंभे होते हैं उनके ट्रांसफार्मर लगे होते हैं, उनका प्रयोग किसमें किया जाता है? तो एसी वोल्टेज को उच्च व निम्न करने के लिए। जो भी आपके आगे से विद्युत आ रही है, अगर कम वोल्टेज की आ रही है तो उसकी वोल्टता बढ़ाने के लिए, अगर ज़्यादा वोल्टेज की आ रही है उसकी वोल्टता कम करने के लिए, दोनों ही स्थितियों में घर में जो उपकरण लगे हैं वो खराब ना हो और धारा की वोल्टता एक निश्चित सीमा तक बनी रहे, इसके लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, घरों में पंखे, बल्ब आदि किस क्रम में लगे होते हैं? तो समानांतर क्रम में लगे होते हैं। आपको पता है किसी भी विद्युत परिपथ के अंदर किसी भी उपकरण को जोड़ने के दो तरीके होते हैं, एक श्रेणी क्रम होता है, एक समांतर क्रम होता है। श्रेणी क्रम के अंदर एक के बाद एक को जोड़ा जाता है, एक उपकरण के बाद दूसरे उपकरण को जोड़ा जाता है, लास्ट में इसको बैटरी से जोड़ दिया जाता है, कुछ इस प्रकार का डायग्राम बनता है। लेकिन समांतर जो क्रम होता है उसके अंदर इस प्रकार कुछ डायग्राम बनता है जिसके अंदर उपकरणों को इस स्थिति में जोड़ा जाता है। ठीक है, एक उपकरण यहाँ जोड़ेंगे, एक यहाँ जोड़ेंगे, एक उपकरण यहाँ जोड़ेंगे, फिर इन तीनों को वापस यहाँ पर मिलाएंगे और इनको भी यहाँ बैटरी के माध्यम से मिला देंगे। ठीक है, जो भी प्लस माइनस है उसके माध्यम से। यह है समानांतर जो क्रम है उसका डायग्राम। तो घरों के अंदर पंखे, बल्ब आदि वो समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। इसी अगला क्वेश्चन क्या है, सेक्सटेंस एक उपकरण है जो मापता है। जो सेक्सटेंस है वो एक उपकरण है और वो क्या मापता है? तो दो वस्तुओं के बीच की कोणीय दूरी। दो वस्तुओं के बीच की कोणीय दूरी को मापने के लिए सेक्सटेंस नाम के उपकरण का प्रयोग किया जाता है। कुत्ते का वैज्ञानिक नाम क्या है? जो कुत्ता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कैनिस फेमिलियस। कैनिस फेमिलियस कुत्ते का वैज्ञानिक नाम है। अगर आपको क्लास की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाल वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक आधा कमेंट कर दिया करो, कमेंट में कम से कम ये बता दिया करो आपको ऑडियो वीडियो में कोई दिक्कत आ रही हो। इसके अलावा आगे आपको किस टॉपिक पे क्लास चाहिए वो मुझे आप कमेंट में बता दिया करो, उसके बाद मैं उस क्लास को जल्द से जल्द आपके सामने लाने की कोशिश करूंगा। हाँ, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, नए क्लास की नोटिफिकेशन आपको और मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा। अगला क्वेश्चन, सेल्यूलोज की बेती किसके सेलों में पाई जाती है? जो सेल्यूलोज की बेती है वो किस प्रकार की कोशिकाओं में पाई जाती है? इस क्वेश्चन में ऐसा पूछा है। तो पौधों की जो कोशिकाएं होती है उसके अंदर सेल्यूलोज की बेती पाई जाती है, मानव जो कोशिका होती है उसके अंदर सेल्यूलोज की बेती नहीं पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? एक जो जनरल मानव है, जो स्वस्थ मानव है, उसमें गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी? 46, छियालीस, जो कि तेईस जोड़ी में होते हैं। केवल तेईस जोड़ी में, तेईस जोड़ी में छियालीस गुणसूत्र होते हैं साधारण मानव के अंदर। अगला क्वेश्चन, सोडियम क्लोराइड को कहा जाता है, सोडियम क्लोराइड को क्या कहा जाता है? तो table salt, table salt sodium chloride को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, जो सौरमंडल है उसका सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति, बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। अगला क्वेश्चन, स्पंजों का अध्ययन है तो पेरालॉजी, लॉजी का मतलब अध्ययन है, पेरालॉजी का मतलब स्पंजों का अध्ययन है। अगला क्वेश्चन, स्पाइरल जीवाणु की आकृति कैसी होती है? तो कुंडली नुमा। आपको पता है आजकल स्पाइरल की नोटबुक आती है जिसके अंदर ऐसी स्पाइरल लगी होती है, सामने पेज लगे होते हैं, ठीक है, तो ये कुंडली नुमा आकृति नहीं हुई क्या? इसी प्रकार स्पाइरल जीवाणु की आकृति भी कुंडली नुमा होती है। अगला क्वेश्चन, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? आपको पता है ध्वनि कभी भी निर्वात के अंदर नहीं चलती है, प्रकाश निर्वात में चलता है। तो निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से निर्वात में प्रकाश चलता है। अगला क्वेश्चन, किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश किसमें होता है, किस प्रकार की किरणों में होता है? अल्फा, बीटा और गामा तीन प्रकार की किरणें होती है, जिसमें जो गामा किरणें होती है, जो गामा किरणें हैं उनमें ऋणात्मक आवेश होती है। गामा किरण एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण या फोटोन है। अगला क्वेश्चन, गामा किरणें क्या होती हैं? तो रेडियो सक्रिय पदार्थों द्वारा उत्सर्जित उच्च ऊर्जा युक्त किरणें जो होती है उनको गामा किरणें बोलते हैं। जो रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं उनके द्वारा उत्सर्जित उच्च ऊर्जा युक्त जो किरणें होती है उनको गामा किरणें कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? जो मैनोमीटर होता है उसके द्वारा किसको मापा जाता है? तो गैसों की दाब को, गैसों के दाब को मैनोमीटर की सहायता से मापा जाता है। अगला क्वेश्चन, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? जो सूर्य की किरणें होती है वो कितनी तीव्र हैं उनको मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो एक्टियोमीटर, एक्टियोमीटर का उपयोग सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, पौधे के किस भाग में से कॉफी प्राप्त होती है? हमें कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो बीजों से। आपको पता है जो कॉफी का बीज होता है उससे अपन कॉफी बनाते हैं पीस के। अगला क्वेश्चन, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं? तो जीरोफाइट्स। जो रेगिस्तान में पौधे झाड़ियाँ जो पैदा होती है उनको जीरोफाइट्स बोलते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक का कार्य करता है? इसको 3 स्टार लगा लो, इस क्वेश्चन को बार बार एग्जामों में पूछा जा रहा है। ये कौन सा पदार्थ है जो नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक का काम करता है? तो भारी जल, डी टू ओ जिसको अपन बोलते हैं, एच टू ओ नहीं D two O, H two O तो नॉर्मल जल होता है, डी टू ओ भारी जल को बोलते हैं डी टू ओ, और ये नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, जल में, जल में पनपने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो हाइड्रोफाइट्स कहलाते हैं।
जीरोफाइट्स किसको बोलते हैं? रेगिस्तान में जो पौधे पनपते या पैदा होते हैं उनको जीरोफाइट्स बोलते हैं। जल का मतलब हाइड्रो, तो हाइड्रोफाइट किसको बोलते हैं? जल में पनपने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट्स बोला जाता है। अगला क्वेश्चन, परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जो परमाणु शक्ति संयंत्र है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है परमाणु शक्ति संयंत्र। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? तो एल्यूमिनियम। जो एल्यूमिनियम है वो पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व है। अगला क्वेश्चन, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का मतलब जैसा हुआ, आपने किसी भी गर्म चीज को छुआ, अपना हाथ जैसे आपकी गर्म चीज पर जाएगा, तवे पर जाएगा, तुरंत आप अपने हाथ को हटा लोगे, तो किस वजह से होता है? प्रतिवर्ती क्रिया की वजह से होता है। तो इसका नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो कशेरुक रज्जु जो है, ठीक है, बोन मेरू जो है, बोन मेरू जिसको कशेरुक रज्जु बोलते हैं, उसके अंदर प्रतिवर्ती क्रिया जो होती है वो मस्तिष्क से नियंत्रित होती है और कशेरुक रज्जु है वो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है। अगला क्वेश्चन, स्तनधारियों में किसमें यूरिया बनता है? जो स्तनधारी होते हैं उनके अंदर यूरिया का निर्माण होता कहाँ पर है? तो यकृत में। जो लीवर है, यकृत है, उसमें यूरिया का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन, मूत्र का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो यूरोक्रोम। यूरोक्रोम की उपस्थिति के कारण अपना मूत्र पीला रंग का होता है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको थ्री स्टार लगा लेना इस क्वेश्चन को कि मूत्र का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? यूरोक्रोम की उपस्थिति के कारण होता है। अगला क्वेश्चन, गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट है, जो किडनी है उसकी कार्यात्मक यूनिट कौन सी है? तो नेफ्रॉन। नेफ्रॉन गुर्दे की कार्यात्मक इकाई या यूनिट है। अगला क्वेश्चन, एम्फियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है भ्रूण के लिंग का। इन्हें भ्रूण के अंदर जो भी लिंग है, मतलब वो बच्चा होगा या बच्ची होगा, उसका पता लगाने के लिए जिस तरीके का उपयोग किया जाता है उसको एमनियोसेंटोसिस बोलते हैं। जो एमनियोसेंटोसिस विधि है उसके द्वारा भ्रूण के लिंग का पता लगाया जाता है। सोनार का पूरा नाम क्या है? आपको पता है, जो जहाजें वगैरह होती है जल के अंदर, उसके अंदर जल में किसी भी चीज़ का पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है। तो सोनार, सोनार का पूर्ण रूप क्या है या फुल फॉर्म क्या होती है? Sound navigation and ranging. Sound navigation and ranging sonar का पूर्ण रूप होता है। अगला क्वेश्चन, जीवन रक्षक हार्मोन जिसको लड़ो या उड़ो हार्मोन बोलते हैं, किस ग्रंथि के द्वारा स्रावित होते हैं? तो एड्रिनल ग्रंथि द्वारा। एड्रिनल ग्रंथि द्वारा जीवन रक्षक हार्मोन जिसको लड़ो या उड़ो हार्मोन बोलते हैं वो स्रावित होते हैं। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर के किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि है जिसको मास्टर ग्रंथि बोला जाता है? तो पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि मटर के दाने के आकार की मस्तिष्क में पाई जाने वाली ग्रंथि है जिसके द्वारा ग्रोथ हार्मोन भी स्रावित होता है। यह मानव शरीर की मास्टर ग्रंथि कहलाती है। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पीयूष ग्रंथि। जो पीयूष ग्रंथि है वो मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि भी है, इसी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो नवजात शिशु जो होते हैं उनमें हड्डियों की संख्या 300 यानी लगभग 300 हड्डियां नवजात शिशु में होती हैं। अगला क्वेश्चन, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो तीन गुणा दस की घात आठ है, यहाँ पर ये ऊपर आएगा।
दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन, प्लांक नियतांक का मान कितना होता है? जो प्लांक नियतांक होता है उसका मान कितना होता है? तो छह पॉइंट छह गुणा दस की घात चौंतीस जूल सेकंड, ये दस की घात चौंतीस ही ऊपर आएगा इसमें, तो ध्यान रखना छह पॉइंट छह गुणा दस की घात चौंतीस जूल सेकंड प्लांक नियतांक का मान होता है। एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है? तो दस से बारह ग्राम के बराबर एक पिकोग्राम होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? Radar, radio detection and ranging किसके उपयोग में आता है? जो रडार है उसको किस उपयोग में लिया जाता है? तो रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने के लिए रडार का प्रयोग किया जाता है। कौन सा उपकरण चिकित्सक द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? तो स्टेथोस्कोप। आपको पता होगा डॉक्टर जो गले के अंदर पहने रखता है, जो उसको दोनों कानों में डालकर आप उसको बोलता है कि श्वास लो आप तेज तेज, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप। कुछ इस प्रकार का होता है स्टेथोस्कोप। अगला क्वेश्चन, विरंजक चूर्ण जिसको ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं उसका सूत्र क्या है? ठीक है, तो विरंजक चूर्ण पहले बात तो है क्या? तो ये एक अकार्बनिक यौगिक है। क्या है? अकार्बनिक यौगिक है विरंजक चूर्ण। इसका सूत्र क्या है? तो C A O C L two, C A O C L two विरंजक चूर्ण का सूत्र है और ये एक अकार्बनिक यौगिक है। अगला क्वेश्चन, वह वैज्ञानिक जिसने परमाणु सिद्धांत की खोज की थी, तो जॉन डाल्टन। जो जॉन डाल्टन है उसने परमाणु सिद्धांत की खोज की थी। अगला क्वेश्चन, परमाणु के नाभिक में कौन से कण होते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन परमाणु के नाभिक में उपस्थित होते हैं। अगला क्वेश्चन, तारों के मध्य दूरी मापने की इकाई क्या है? तो प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष तारों के मध्य दूरी मापने की इकाई है और एक प्रकाश वर्ष में नौ पॉइंट छियालीस गुणा दस की घात पंद्रह मीटर होता है। क्या होता है? नौ गुण नौ पॉइंट फोर्टी सिक्स छियालीस गुणा दस की घात पंद्रह मीटर एक प्रकाश वर्ष दूरी का माप है। अगला क्वेश्चन, अनिश्चितता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? जो अनिश्चितता है उसका सिद्धांत हाइजेनबर्ग ने दिया था। हाइजेनबर्ग ने अनिश्चितता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अगला क्वेश्चन क्या है? नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने किन कणों की सहायता से की थी? तो अल्फा, अल्फा कणों की सहायता से नाभिक की खोज की थी रदरफोर्ड ने। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के रासायनिक गुण किस पर निर्भर करते हैं? तो परमाणु संख्या पर। किसी तत्व का परमाणु संख्या क्या है उस पर उसके रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। अगला क्वेश्चन, जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? तो विपरीत चक्कर, एंटी क्लॉकवाइज विपरीत चक्रण होता है। जैसे एक इधर घूमेगा तो एक इधर घूमेगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उसके अंदर विपरीत चक्कर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है तो यूरेनियम डेटिंग विधि से। यूरेनियम डेटिंग विधि से पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। जो जीवाश्म होते हैं उनकी आयु का आकलन कार्बन डेटिंग विधि से किया जाता है, लेकिन पृथ्वी की आयु का आकलन यूरेनियम डेटिंग विधि से किया जाता है। पृथ्वी की आयु लगभग कितनी है? तो चार पॉइंट पाँच सौ तैंतालीस बिलियन ईयर्स पृथ्वी की आयु बताई जाती है। रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है? तो जीवाश्म की आयु का। जो जीवाश्म होते हैं उनकी आयु का पता तो रेडियो कार्बन डेटिंग विधि से होता है और यूरेनियम डेटिंग विधि से पृथ्वी की आयु का आकलन होता है। अगला क्वेश्चन, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो ओटो हॉन। ओटो हॉन ने परमाणु बम का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन, एक नॉटिकल मील किसके बराबर होता है? एक पॉइंट पिचासी किलोमीटर के बराबर होता है। जो एक नॉटिकल मील होता है वो एक पॉइंट पिचासी किलोमीटर के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है मिश्रण। आपको याद रखना है, जब दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनता है? मिश्रण। निश्चित अनुपात में मिलाने से यौगिक बनता है, किसी भी अनुपात में मिला देने से मिश्रण बनता है। अगला क्वेश्चन, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो एक्टियोमीटर। एक्टियोमीटर जो होता है वो सूर्य की किरणों की तीव्रता मापता है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक। जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन, साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो परमाणु। परमाणु को त्वरित करने के लिए साइक्लोट्रॉन का प्रयोग किया जाता है। साइक्लोट्रॉन एक्चुअल में एक मशीन होती है जिससे परमाणु को त्वरित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, पायरोमीटर से क्या मापा जाता है? तो उच्च तापमान, हाई जो टेम्परेचर होता है, उच्च तापमान होता है, उसको थर्मामीटर नहीं पायरोमीटर की सहायता से मापा जाता है। अगला क्वेश्चन, सन उन्नीस सौ तिहत्तर में मोबाइल फोन का आविष्कार किसने किया था? तो मार्टिन कूपर। मार्टिन कूपर ने उन्नीस सौ तिहत्तर में मोबाइल फोन का आविष्कार किया था। मोटोरोला कंपनी भी इनकी है, मार्टिन कूपर की। आपको पता है हालो मोटो जिसको बोलते हैं अपन, तो मार्टिन कूपर है, उन्होंने उन्नीस सौ तिहत्तर में मोबाइल फोन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर के अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम बताने हैं। आपको पता है ग्रंथियां दो प्रकार की होती है, अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी। ठीक है, एक मिश्रित ग्रंथियां भी होती है जो दोनों प्रकार के गुण दिखाती है। तो आपको अंतःस्रावी ग्रंथियां बतानी है, पीनियल ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि और अधिवृक्क ग्रंथि। पीनियल ग्रंथि और पीयूष ग्रंथि दोनों मस्तिष्क में पाई जाती है, थायराइड ग्रंथि गले में पाई जाती है, पैराथायराइड ग्रंथि ग्रंथि जो होती है वो थायराइड ग्रंथि के ऊपर पाई जाती है, थाइमस ग्रंथि है जो यहाँ पर सीने में पाई जाती है, एच आकार की होती है जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है, अधिवृक्क ग्रंथि है जो किडनी के ऊपर पाई जाती है। तो यह है मानव शरीर की अंतःस्रावी ग्रंथियां। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉम्सन ने अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने अठारह सौ सत्तानवे में। अगला क्वेश्चन, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकबेरल ने की थी। हेनरी बेकबेरल ने रेडियो एक्टिविता की खोज की थी, रेडियो सक्रियता की खोज की थी अठारह सौ छियानवे में। अगला क्वेश्चन, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उनको उपधातु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उपधातु। ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उनको उपधातु बोला जाता है। अगला क्वेश्चन, किसी तत्व के रासायनिक गुण कौन तय करता है? तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या के आधार पर किसी भी तत्व के रासायनिक गुणों का पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो कैरोलस लीनियस। जो कैरोलस लीनियस है वो द्विनाम पद्धति के जनक है। अगला क्वेश्चन, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो गोल्डस्टीन ने। गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन की खोज की थी और प्रोटॉन नाम किसने दिया था? तो रदरफोर्ड ने। प्रोटॉन का नाम तो रदरफोर्ड ने रखा था, जबकि प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने। अगला क्वेश्चन क्या है, कवक अपना भोजन किस पदार्थों से प्राप्त करता है? तो सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों से कवक अपना भोजन प्राप्त करता है। अगला क्वेश्चन, प्रोटिस्टा जगत के जीव जल में रहने वाले एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक जीव होते हैं। जो प्रो, प्रोटिस्टा जगत के जीव होते हैं वो जल में रहने वाले एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक जीव होते हैं। अगला क्वेश्चन, बोस इंडिकस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो गाय का। गाय का वैज्ञानिक नाम है बोस इंडिकस। अगला क्वेश्चन, परमाणु विद्युत रूप से उदासीन होते हैं। जो परमाणु होते हैं वो विद्युत रूप से कैसे होते हैं? ना तो धनात्मक होते हैं ना ऋणात्मक होते हैं, वो होते हैं उदासीन। परमाणु विद्युत रूप से उदासीन होते हैं। तो आज के ये थे सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर क्लास की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर दिया करो, एक आधा कमेंट करके ये बता दिया करो क्लास में कंटेंट कैसा आ रहा है, क्लास की क्वालिटी कैसी आ रही है। इसके अलावा आगे आपको किस टॉपिक पे क्लास चाहिए वो भी मुझे कमेंट के माध्यम से बता दिया करो। हाँ, बेल वाला आइकन जरूर प्रेस कर लेना, नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखो, स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।